नमस्कार दोस्तों, आज मैं मेरे अनुभव से आपको सात बातें वो बताता हूं, पांच और दो सात, सात वो बातें बताता हूं जो आपके जीवन की दिशा और दशा चेंज कर सकती हैं, उनको और ज्यादा बढ़िया कर सकती हैं। बहुत सी बातें आप चाहे कितने भी पढ़े लिखे हों, आपके समझ में नहीं आती हैं। उम्र का तराजा, उम्र का तकाजा आपको उन बातों को सिखाता है। दोस्तों, चाहे आप कोई भी बिजनेस कर रहे हो, चाहे आप कोई गवर्नमेंट सर्विस कर रहे हो, चाहे आप किसी भी ऊंचे पद पर हो, मगर ये जो सात बातें मैं आपको मेरे अनुभव के द्वारा बताना चाहूंगा, वो बातें शायद आपने आज तक नहीं समझी हों। चाहे आप कितने भी पढ़े लिखे हों, जीवन की सबसे बड़ी पढ़ाई college ke bad में शुरू होती है। जी हां दोस्तों, अब आप कहेंगे दादाजी college ke bad में कौन सी पढ़ाई शुरू होती है? जी हां दोस्तों, आपकी सारी पढ़ाइयां आपने पूरी कर ली, चाहे आपने एमबीबीएस की डिग्री हासिल कर ली हो, चाहे आपने इंजीनियरिंग की डिग्री हासिल कर ली हो, चाहे आप पीजी कर ली हो आपने, मगर ये जो असली पढ़ाई है ना, वो आपकी कब शुरू होती है? कॉलेज की, यानी आपकी एजुकेशन जो होती है उसकी पूरी एजुकेशन होने के बाद में शुरू होती है, और वो होती है how to earn money. जी हां दोस्तों, किसी भी पढ़ाई में, किसी भी एजुकेशन में ये नहीं पढ़ाया जाता है कि पैसा कैसे कमाया जाता है, और asal jindagi यहीं से शुरू होती है। जब आपको सारी पढ़ाइयां करने के बाद में गवर्नमेंट की सर्विस की ट्राई करते करते आप 40 साल के हो जाते हैं, तब आपके समझ में आती है कि अब क्या करूं। और फिर सवाल करते हैं दादाजी से, दादाजी कैसे पैसा कमाऊं, ज्यादा से ज्यादा पैसा कैसे कमाऊं, धन कैसे कमाऊं, अमीर कैसे बनूं, गाड़ी बंगला घोड़ी ये सब कैसे लाऊं। जी हां दोस्तों, असली पढ़ाई यहीं आके शुरू होती है और इसी पढ़ाई के बलबूते पर आपकी पूरी जिंदगी चलती है। यदि इस पढ़ाई में आप कमजोर रह गए, देखिए डिग्री मायने रखती है, मैं नहीं कहता कि पढ़ाई करना अच्छी बात नहीं है, मैं कहता हूं पढ़ाई करना चाहिए। और मेरे तो मन में एक टीस रह गई कि मेरी शिक्षा कहीं न कहीं मुझे लगता है अधूरी रही हुई है। हालांकि मेरी उम्र के जो लोग हैं उनके समकक्ष मैं अच्छा पढ़ा लिखा हूं, मगर फिर भी मैं जो बनना चाहता था वो गरीबी के कारण, या यूं कह सकते हैं मेरे पिताजी की जिम्मेदारियां ज्यादा थी, उनमें सहयोग करने के कारण मैं नहीं पढ़ सका। मगर आपसे मैं निवेदन करूंगा, पूरी शिक्षा गौर कीजिए, जब तक आपकी जितनी पढ़ाई करने की इच्छा हो तब तक पढ़िए, मगर उसके साथ साथ आपको यह भी पढ़ना चाहिए कि how to earn money. दोस्तों, मैं नहीं कहता कि पैसा सब कुछ होता है, मैं ये भी मानता हूं कि पैसा सब कुछ नहीं होता, मगर मैं ये भी मानता हूं कि पैसे के बिना सब कुछ होता भी तो नहीं। न आपकी एजुकेशन पैसे के बिना होती है, न आपकी सर्विस पैसे के बिना अब क्या कहूं आगे, और न आपका बिजनेस पैसे के बिना होता है। तो ऐसी स्थिति में how to earn money, यह आपका पहला क्वेश्चन होना चाहिए। दूसरी बात मैं बताना चाहूंगा आपको कि दुनिया का सबसे बड़ा गुरु शादी के बाद मिलता है। आपको बहुत से motivational speaker मिले होंगे, बहुत से गुरुजन जिनके चरणों में आपने धोख खाई है, जिनकी जिनसे आपने अच्छी शिक्षा पाई है, मगर जो असली गुरु जो आपको कान पकड़ाता है वो शादी के बाद मिला है, और वो गुरु होता है patni. जी हां दोस्तों, इस संसार में कहावत है कि आदमी का भाग्य शादी के बाद खुलता है। क्यों? असली गुरु मिल जाता है। एक पिता के एक पुत्र था, केवल एक पुत्र। पिता ने खूब समझाया बेटे को, बहुत पढ़ो, बहुत पढ़ो, बहुत पढ़ो, मेरे पास कोई पैसे की कमी नहीं है, मैं अच्छा तुम्हें बिजनेस करवा के दूंगा। मगर बेटा नहीं पढ़ा। झक मारकर बाप ने शादी कर दी बेटे की। और शादी के तीसरे दिन बेटा सुबह जब उठता है तो कहता है, पिताजी एक बात कान खोल के सुन लीजिए। बोले क्या बेटा? बोले मैं आपसे अलग होऊंगा। बोले वाह बेटा, आज असली गुरु मिला है तुम्हें, दो दिन में इतनी तैयारी करवा दी तुम्हें कि तुम मेरे कान खोलकर सुनाने वाले बन गए। शाबाश बेटा, असली गुरु आज मिला है। तो असली गुरु जो जिसको मिल जाता है वो शादी के बाद ही मिलता है। ये जीवन की सच्चाई है दोस्तों, मजाक में मत लेना। नब्बे परसेंट लोग इन बातों से दुखी हैं। वो पिता पुत्र से अलग हो जाता है, पुत्र पिता से अलग हो जाता है, और ऐसी स्थितियों में बहुत से वेल एजुकेटेड पर्सन्स, अच्छे ओहदों पर लगे हुए व्यक्ति अपने माता पिता को वृद्धाश्रम में पहुंचा करा जाते हैं। एक पिताजी को एक अच्छी पोस्ट का सर्विस करने वाला आदमी वृद्धाश्रम में ले गया, और जब ले जाने के बाद में उन्होंने वहां इंक्वायरी की जाती है, क्यों क्या करते हो क्या नहीं करते हो, तो वहां वॉचमैन था, उसी ने उनसे सवाल कर लिया, दरअसल आप एक पढ़े लिखे आदमी लगते हैं, क्या करते हैं आप? तो उसने कहा मैं जज हूं। बोले आप जज हो? बोले हाँ। तो उसने भगवान की तरफ हाथ जोड़ के कहा, हे ईश्वर, क्या होगा इस देश का जो जज आपके माता पिता की सेवा नहीं कर सकता, जो जज अपने माता पिता का न्याय नहीं कर सकता, कैसे बना दी तूने तूने इस संसार को, किस तरह की संसार बना दी? और वो जज वापिस अपने घर जाता है और खाना पीना छोड़ देता है, अपनी रेजिग्नेशन लिख देता है, patni को त्याग पत्र दे देता है। ध्यान से सुनिएगा, बेटे को सारी जमीन जायदाद सारी संपत्ति उसके नाम कर देता है और सुबह उठते ही कहता है ये सारे त्याग पत्र लीजिए, ये सारी प्रॉपर्टी के कागजात लीजिए। बोले आप? बोले मैं मेरी मां के पास जाऊंगा, मैं जब मेरी मां का न्याय नहीं कर सकता तो दुनिया का क्या न्याय करूंगा, इसलिए मैंने इस्तीफा दे दिया है। दोस्तों, वो बेटे पोते बहू मां के पास गए और मां को वापस लाते हैं। एक चौकीदार आपको ये सिखा सकता है। तीसरा, दुनिया का सबसे सफल व्यक्ति कौन है? ध्यान से सुनिए, जो घर परिवार को सही से चला सके। आप बहुत बड़ी फैक्ट्री चला सकते हैं, आप बहुत बड़े मैनेजमेंट करने वाले हो सकते हैं, मगर छह आदमियों का परिवार जो आदमी सही से नहीं चला सकता, मैं कहता हूं धिक्कार है उसका जीना। चाहे आप कितने भी बड़े ओहदे पे हो, यदि आप अपनी फैमिली को सही से नहीं चला सकते तो आपको एक सफल व्यक्ति, सक्सेस पर्सन नहीं कहा जाएगा। दुनिया का सबसे बड़ा भाग्य, सौभाग्यशाली कौन है, पता है आपको? चलिए मैं बता देता हूं। मेरी समझ में दुनिया का सबसे सौभाग्यशाली आदमी वो है जो अपने मां बाप को बूढ़ा होने तक, ध्यान से सुनिएगा, बूढ़ा होने तक उनकी अच्छी सेवा करे और लास्ट में जब उनके अंतिम विदाई का समय आता है तो अपने कंधों पर सजा करके शमशान भूमि में ले जाकर विधिवत रूप से उनका दाह संस्कार करे। वही आदमी सबसे सौभाग्यशाली होता है। पिता से पहले पुत्र चला जाता है, कहीं न कहीं गड़बड़ है, खाने पीने में, रहन सहन में या किसी और कारण से, नहीं तो कोई कायदा ही नहीं बनता है कि पिता से पहले पुत्र चला जाए। हाँ, छोटी उम्र में बच्चे जब छोटे होते हैं उस समय की कहानियां कुछ अलग हो सकती हैं, क्योंकि उस समय वो बच्चे होते हैं और अपने माँ बाप के अधीन होते हैं। वो जैसी सुरक्षा कवच उनको देंगे वैसी ही सुरक्षा रखेंगे। मगर यदि आप बड़े हैं और किसी गलती के कारण अपनी, चाहे आप गाड़ी चलाते एक्सीडेंट हो जाते हैं, मैं उसमें भी आपकी गलती मानता हूं, माँ बाप की उसमें कोई गलती नहीं है। साठ की स्पीड गवर्नमेंट ने अलाउ कर रखी है आपको, अस्सी तक जा सकते हैं, रियल केसेस में आप नाइन्टी तक जा सकते हैं, मगर सौ, एक सौ बीस, एक सौ तीस और फिर तीसरे दिन कहानी कुछ उल्टी होके आती है। सौ आदमी आपके घर आ जाते हैं, हजार आदमी घर आ जाते हैं, अरे ये क्या हुआ, सबको अचंभित होता है, बहुत समझदार लड़का था, what happened.
कारण क्या है? और फिर सब लोग उदास हो जाते हैं। जितने भी आदमी होते हैं आपके आसपास वाले जानकार, जितने भी लोग होते हैं, सब उदास हो जाते हैं। क्यों हो जाते हैं उदास? कौन है उसका जिम्मेदार? केवल और केवल आप। कितने आदमियों को रुला दिया आपने? महीनों तक, वर्षों तक तड़पते रहेंगे वो आपकी याद में। इसलिए गाड़ी धीरे चलाइएगा। इसके साथ साथ मैं आपको कहना चाहूंगा, दुनिया का सबसे अच्छा पति कौन है? जी हां दोस्तों, कुछ लोग राम का उदाहरण देंगे, कुछ लोग और किसी का उदाहरण देंगे, मगर मैं कहता हूं दुनिया का सबसे अच्छा पति वो है जो अपनी पत्नी का, अपनी सहभागिनी का, अपनी क्या कहना चाहिए, धर्म पत्नी का विश्वास जीत लेता है। यदि आपने अपनी धर्म पत्नी का विश्वास नहीं जीता, कहां हो जी, दिन में पांच बार फोन आते हैं, समझ लीजिए आप अच्छे पति नहीं हैं। विश्वास होना चाहिए, मैं ऑफिस जा रहा हूं, मैं काम पे जा रहा हूं, और उन्हें यह चिंता तो सता सकती है कि लेट हो गए, क्या कारण है, उस समय वो फोन कर सकती हैं। मगर बार बार में मुझे फोन करके सुनाओ, मुझे फोन ओपन करके सुनाओ, मुझे साउंड करके सुनाओ, ये इस तरह के सवाल जब आप जब आपके साथ में आने लग, लग जाते हैं, मैं कहता हूं धिक्कार है आपका पति होना। इसलिए इन सात बातों का यदि आप ध्यान रख लेते हैं तो अपने जीवन में सफल होते हैं। बाकी जीने को तो देखिए दुनिया जीती है, आप भी जीते होंगे, मैं नहीं कहता, मेरी बातें कुछ कड़वी हो सकती हैं, मैं अपने जीवन से जुड़ी सच्चाइयां बताता हूं आपको, जो मैंने देखी हैं, जो मैंने पाई हैं, जो मेरे साथ बीती हैं। इनमें से कुछ घटनाएं मेरे साथ बीत सकती हैं, इनमें से कुछ घटनाएं मैंने देखी हैं अपने जीवन में, और उन इनमें से कुछ घटनाएं मैंने भोगी हैं और स्वयं उनका लाभ और नुकसान पाया है। वही बातें मैं आपके साथ शेयर करता हूं। video अच्छा लगे वायरल कर दीजिए इस video को, और बुरा लगे चैनल को छोड़ जाइए। नमस्कार।